नमस्कार दोस्तो आज यू वेदान मेडिसन चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा सिर्दर्द का घरेलो उपायों के बारे में दोस्तो जब कभी भी किसी को सिर्धर्ध या आधा सीसे का दर्ध होता है तो उसे बहूत सी समश्याव का सामना करना पढ़ता है ऐसी कंडीसर में दोस्तो जीना बहुत जाद उक हो जाता है तो चलिए दोस्तों जानते हैं ऐसे कुछ गही लूपाएं इनको अपना कर आप अपने सिर्दर्द को बहुत यली ठीक कर सकते हो दोस्तों सिर्दर्द असल में नर्वस सिस्टम और गर्दन से जुड़ी हुई समश्या होती है सुबह सुबह सिर्दर्द के साथ उठना मतलब पूरा दिन बरबाद हो जाना है सिर्दर्द एक बहुत ही सामाने समश्या है पर कही बार यह इतना तेज होता है कि बरदास करपना मुश्किल हो जाता है यूद तो बाजारगों के अंदर बहुत तरी की दवाई मिलती है, जो कि सिर्दर से रहत के लिए काफी अच्छी रहती है, लेकिन हर बार दवाई लेना ही अच्छी बात नहीं होती है, सरी में बहुत अधिक भारी लवन का जाना दूसरी बीमारी का कान मन्याता है, पर आप तो ऐसे घरेली उपायों को अपना कर आप अपने सिर्के दर्द को चुट्कियों में दूर कर सकते हैं, ये उपाय इतने आसान है कि आप इने ओपिस में काम करते करते भी आजमा सकते हैं, पर एक बात जो सबसे ज़्यदा महत्पूर्ण है, वो यह है कि वह आपके मस्तिक् साथी में सांत रहने की आपको कोशिस करनी पड़ेगी, इन सभी घरेली उपायों की अच्छी बात यह होती है कि आप पूरी तरह से सुरफचित और कारकर होते हैं, तो चलिए दोस्तों जानते हैं और घरेली उपायों के बारे में, सबसे पहला उपाय होता है एक्यूप्र प्रफच्बशर एक ऐसा माद्दम होता है, जिसके माद्दम से आप अपने सिरदर्द से संबस्परखार के रोगों को चुट्कियों में ठीक कर सकते हो दोस्तों सालों से लोग सिरदर्द से रहाद पाने के लिए एक प्रेसर का पयोग करते हा रहे हैं सिरदर्द होने के सिद्धिति में आप अपनी दोनों हतलियों को सामने ले जाएए इसके बाद एक हाथ से दूसरे हाथ के अंगोठे को इंडेक्स फिंगर के बीच की जगह पर हलके हाथ से मसाज कीजिए ये पर कीजा दोनों हाथों में 2-4 मिनट तक आपको दोरानी है ऐसा करने से आपको सिरदर्द में काफी आराम मिलेगा दोस्त आमारे जो दूसरा उपाई होता है वो होता है पानी के द्वारा पानी का इस्तिमाल करके आपको बहुत जिल्दी ठीक कर सकते हो इसके लिए आपको क्या करना है कुछ-कुछ देर तक पानी को थोड़ी-थोड़ी मातरा में पीने से भी आपके सिर्दर्द में आराम मिलता है एक बार आपका सजीर हाइडरिट हो जाएगा तो आपका सिर्का दर्द भी काफी अच्छी जल्दी ही कम होने लगेगा दोस्तो लॉंग के द्वारा भी आपने सिर्के दर्द को ठीक कर सकते हो साथी लॉंग एक ऐसा मात्यम होता है जिससे आपने सिर्के दर्द को काफी अच्छी जल्दी ठीक कर सकते हो तवे पर लॉंग के कुछ कलियों को गरम कर लीजिए इन गरम हुई लोंग के कलियों को एक रुमाल से बान लीजिए कुछ-कुछ देर में इस पोटली को सूंगते रहे हैं आप बहुत जल्दी आपके सिर्करदद बहुत जल्दी कम हो जाएगा इसके अलावा दोस्तों एक और उपाय है घृषकिसे कहीं हती कार्गर होती है इसका प्रजीन है दोस्तों आप कैसे भी करसकते हो ऑप चाई की जगह आपको दोस्तों तुल्दी पत्यों को खाकर भी आप अपने शिर्करदरत को दूर कर सकते हूँ दोस्तों पाचा उपाय होता है सेव पर नमक डालकर खाने से आपको काफ़े फाइदा होता है दोस्तों सेव अगर आप कोशिस के बाद भी आपको सिर्दर्द जाने का नाम नहीं ले रहा है तो आपको एक सेव गाट लेना है उस पर नमक डालना है और यह सिर्दर्द से रहात पाने के लिए सबसे अच्छा और कार उपाय होता है इसके हलावा दोस्तों एक उपाय होता है काली मिर्च और पुदिनी की चाय का इस्तिमाल करके साथ ही आपको क्या करना है सिर्दर्द में काली मिर्च और पुदेनी की चाय का सेवन करना बहुत ही फायतेमन होता है आप चाहें तो बलैक टी के अंदर पुदेनी के कुछ पतिया मिला कर भी खा सकते हो दोस्तो यहते वो छे घरी लूपाई जो कि आपने इस वीडियो में जाने है सिर्दर्द को ठीक करने के लिए घरी लूपाई काफी अच्छे होते हैं आप इन में से किसी भी घरी लूपाई को अपना सकते हो और आप अपने सिर्दर्द को काफी जल्दी ही ठीक कर सकते हो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बतना है इसके साथ ही हम उम्मेद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो दोस्तों आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब करें तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार